लास्ट ईयर हमने s22 ultra का review किया था और s23 ultra के लॉन्च के बाद मेरा मन था नहीं कि मैं s23 ultra लूं, क्योंकि लगभग सेम सा ही फोन था जब इसकी लीक्स वगैरह आई थी, कैमरास वगैरह आए थे। लेकिन gaming चैनल वाली ऑडियंस को पता है मेरा फोन थोड़ा सा हमसे दूर हो गया है, मतलब इस दुनिया से चला गया है। तो कुछ ऐसी सिचुएशन बन गई कि हमारे को s23 ultra लेना पड़ा, क्योंकि s22 ultra से मैं भाई बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड था। एंड्रॉइड फ्लैगशिप एक्सपीरियंस, मतलब एक बार अगर आपने ले लिया, आई मीन एक्सपीरियंस ले लिया, तो उसके बाद there is no way going back. और ये 18 तारीख को sale पे आया था, भाई हमें तो खरीदना पड़ा, हमारे को कौन सा अर्ली डिवाइस मिल जाएगा। आज 28 तारीख है, लगभग 10 दिन हो चुके हैं इसको यूज करते हुए, तो पूरा बढ़िया एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा। और एक चीज बताऊं, s22 ultra से दिखने में ज्यादा अपग्रेड नहीं है, बट फोन में लिटरली चला के पता लगता है कि हाँ कुछ तो है। वो क्या है वो video में पता लगेगा। और साथ में पांच हजार रुपए देखिए गैलेक्सी वॉच 4 और यहाँ पे गैलेक्सी बड्स 2 मिल रहे थे। वॉच 4 का review हमने ऑलरेडी कर रखा है जो हमारी s22 ultra के साथ आई थी। गैलेक्सी बड्स 2 का review मैं कोशिश करूंगा इसका डेडिकेटेड पोस्ट करने की, कैसे है कैसे नहीं। पांच हजार रुपए मोटा मसाला मिल गया साथ में, है ना बढ़िया।
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror and be
तो यहाँ पे कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाता है, तुम्हारे भाई ने फोन कर दिया इसके अंदर दोबारा से पैक। ये हमारा फोन कुछ ऐसी पैकिंग में निकलता है इसके अंदर से। ये पीछे से काली पन्नी उतरी, ऑलिव ग्रीन कलर है हमारे पास, और ये उतरी आगे से, ओ ले तो फट गई, और ये आगे से पन्नी उतरी, और ये फोन हमारा ऑन पड़ा है यहाँ पे। अभी video शूट करने से पहले पैक किया था। और भाई unboxing एक्सपीरियंस इतना बढ़िया, क्योंकि डब्बे में कुछ है ही नहीं ना, एक टाइप सी टाइप सी केबल मिल जाएगी, थोड़ी बहुत पुस्तक की बातचीत, और एक ये चुभोने वाली सुई, फोन को चुबाना, फोन के अंदर से कुछ बाहर आएगा। अब तुम में से जो लोग एस सीरीज को शुरू से देख रहे होंगे, एस सीरीज SAMSUNG की ये इनोवेशन के नाम से जानी गई है, मतलब हमेशा इन्होंने अपग्रेड करा है, कभी भी ऐसा सेम फोन नहीं निकाला। बट s22 ultra के बाद s23 ultra बिल्कुल सेम फोन निकाल दिया, ऐसा क्यों? वही बैटरी, वही सेम डिस्प्ले, और फ्रंट camera पहले 40 मेगापिक्सल का था, अब 12 मेगापिक्सल कर दिया। ये ऐसा किया क्यों SAMSUNG ने, वो हम बताएंगे ना review करके। और इस बार SAMSUNG ने रिसाइकल्ड मटेरियल यूज किया है फोन के अंदर भी और इसके डब्बे डुब्बे के अंदर भी, तो पूरा एनवायरनमेंट फ्रेंडली वाला सिनेरियो है, लव फॉर अर्थ। तो यहाँ पे बैक से कुछ ऐसा फोन मिल जाता है। तो यहाँ पे पहला अपग्रेड की बात कर लेते हैं s23 ultra में कि इन्होंने जो ग्लास है वो पहले से अपग्रेड कर दिया है। पहले विक्टस प्लस था, अब विक्टस 2 हो गया है और काफी ज्यादा अच्छा खासा ड्यूरेबल है, बस इंसान को गुस्सा नहीं आना चाहिए। <laughs> और यहाँ पे camera मॉड्यूल आप देख सकते हो, लास्ट ईयर से थोड़ा डिफरेंट है, ऐसे बड़े बड़े से कैमरे के ऊपर रिंग बना दी इन्होंने। और जो थिकनेस है फोन की, जो मोटाई है, वो पकड़ने से पता लगता है कि पहले से मोटा हो गया है फोन। और पहले पूरा कर्व वाला सीन था, अब बॉक्सी डिजाइन इन्होंने कर दिया है, जो पकड़ने में ग्रिपी फील देता है। पहले वाला हाथ से फिसलता था, ये नहीं फिसलता।
Smartphone. Even physically एक और चीज मैंने नोटिस करी, इसकी जो डिस्प्ले है वो कम कर्व्ड है लास्ट ईयर वाले से, जिसकी वजह से एक्सीडेंटल टचेस वगैरह ना वो भी कम हो गए। और यहाँ पे ऊपर वही नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन मिल जाता है, राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर बटन और पावर ऑन ऑफ बटन, नीचे की तरफ सिम ट्रे जिसके अंदर हम दो सिम डाल सकते हैं, एक टाइप सी पोर्ट जो हमारा यूएसबी 3.2 जेन 1 वाला है, यानी कि फास्ट स्पीड देगा ट्रांसफर के टाइम पे, और एक यहाँ पे स्पीकर ग्रिल मिल जाएगी, इधर एस पेन है। बाकी एज सच फिजिकली कोई डिफरेंस नहीं है, इन्होंने कलर्स इसलिए डिफरेंट निकाले हैं कि s23 ultra किसी के हाथ में हो तो पता लग जाए कि हाँ ये वाला कलर है। अगर s22 ultra वाले कलर निकाल देते तो, तो बिल्कुल ही ना पता लगता। और डिस्प्ले इसके अंदर वही 6.8 इंच की डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले जिसका 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है, 120 हर्ट्ज का मैक्स रिफ्रेश रेट है, और ये डायनामिक रिफ्रेश रेट है एक हर्ट्ज से लेके 120 हर्ट्ज के बीच में शिफ्ट होता रहता है अकॉर्डिंग टू your usage, जो बैटरी बैकअप के लिए अच्छा होता है। और ये हमारे WQHD plus display है जिसका रेजोल्यूशन 3088 बाय 1440 है, और ये आता है पीक 1750 निट्स की ब्राइटनेस के साथ। वैसे इसकी पूरी 1750 नहीं जाती, यहाँ पे ब्राइटनेस के ऑप्शन में तीन डॉट दबा के एडेप्टिव ब्राइटनेस को कम करोगे तो एक्स्ट्रा ब्राइटनेस मिलेगा, ये एक्स्ट्रा ब्राइटनेस करके तब 1750 जाती है। और ब्राइटनेस भाई अच्छी खासी है, चाहे इंडोर यूज करो या आउटडोर। वैसे s22 ultra में भी इतनी थी ब्राइटनेस, मेरी एक्सपेक्टेशंस थी उससे थोड़ी ज्यादा होती, 2000 तक ले जाते तो उससे थोड़ा मतलब सोने पे सुहागा हो जाता। अब जरा इसकी ताकत का अंदाजा लगा लें, स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के साथ ही आता है और स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 इसके अंदर कस्टम मेड है, like custom made for Galaxy इन्होंने बताया था। और ज्यादा फर्क नहीं है, जो बूस्ट क्लॉक स्पीड है वो बढ़ा दी गई है 3.2 से 3.36 गीगाहर्ट्ज कर दी है। और एड्रीनो 740 जीपीयू है वो भी थोड़ा सा ओवरक्लॉक्ड है, वैसे नॉर्मली 680 मेगाहर्ट्ज का है, इसके अंदर 719 मेगाहर्ट्ज का है, तो थोड़ा सा डिफरेंस क्रिएट करेगा as compare to other Snapdragon 8 Gen 2 phones. और इसके अंदर LPDDR5X 12 GB RAM है, 256 जीबी वाला वेरिएंट है जो हमारे पास है, और ये यूएफएस 4.0 के साथ आता है। एक तो 3.2 जेन 1 वाला टाइप सी हो गया, यूएफएस 4.0 के साथ क्या कॉपिंग स्पीड आती है। यहाँ पे आप कंपैरिजन के तौर पे देख भी सकते हो, 3.0 और 4.0 में लगभग डबल का रीड का डिफरेंस है और राइट स्पीड का भी काफी अच्छा खासा डिफरेंस है। और ये स्पीड सिर्फ पीसी और फोन में डेटा कॉपी करने काम नहीं आती, ये स्पीड आपके फोन के यूसेज में भी काम आती है। जब भी आप कोई ऐप खोलते हो, आप अंदर कोई फाइल ट्रांसफर करते हो, या इवन आपके फोन में कोई फाइल डाउनलोड होती है, फिर आप उसको किसी video प्लेयर में प्ले करते हो, फोटो देखते हो, इन सब में रीड एंड राइट स्पीड लगती है, जिस वजह से आता है ना फ्लैगशिप फोन चला के ओहो भाई स्मूथनेस मिल रही। तो ये छोटे छोटे फैक्टर्स हैं, रैम या फिर यूजर इंटरफेस, ये सब चीजें भी रोल प्ले करती है, बट इन सब का भी काफी अच्छा खासा रोल होता है, आई मीन स्टोरेज का। <laughs> और ये फोन IP68 सर्टिफाइड है, आप पानी वानी में भिगा दो कोई दिक्कत नहीं है, बट वही बात है डेढ़ मीटर डेप्थ तीस मिनट तक वो है, बट कोशिश करो कि ना भीगे, महँगी आइटम है। पर इस बार बी रोल के लिए हमने भिगा दिया पूरा। <laughs> और जैसे performance की बात चल रही है, इसका अंतुतु बेंचमार्क का स्कोर आप देख सकते हो ग्यारह लाख नब्बे हजार के आसपास है, तो performance के मामले में मतलब कोई दिक्कत देगा ही नहीं है। और gaming की बात कर लेते हैं, स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 एस के अंदर रे ट्रेसिंग को ये सपोर्ट करता है, ऐसा कहना है, बट गेम कहाँ है रे ट्रेसिंग वाले? वैसे मेरा कहना है तो एंड्रॉइड पर ढंग के गेम ही कहाँ है। एक हमारे टाइम पे गेम आते थे गेम लॉफ्ट के सिंगल प्लेयर वाले गेम, बढ़िया ऑफलाइन। अब तो ये मल्टीप्लेयर का जमाना रह गया, वो भी खेल खेल के बार बार एक ही चीज करते रहो। आपका क्या मानना है मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में। और इसके अंदर हमारे को गेम लॉन्चर मिल जाता है, कोई भी गेम आप डाउनलोड करोगे सारी इसके अंदर आपकी शो कर जाएगा होम पेज के अंदर। और यहाँ पे ऊपर थोड़े बहुत एड्स वैड्स आते रहते हैं गेम वेम की, कोई डाउनलोड करनी हो आपको। और नीचे बुक मार्क्स वगैरह आप अपने बना सकते हो। देन इंस्टेंट प्लेज का ऑप्शन आता है, यहाँ पे ना इंस्टेंट वाले गेम है जो इसी के अंदर बिना डाउनलोड करे चल जाते हैं, तो आपको कोई भी टाइम पास गेम खेलना हो यहाँ पे आप खेल सकते हो। और यहाँ पे मोर आप दबाओगे, यहाँ पे डिस्कॉर्ड इन्होंने इंटीग्रेट कर दिया, आपको यहाँ पे पॉपुलर डिस्कॉर्ड के सर्वर वगैरह मिल जाएंगे यहाँ पे। और इवन आप डिस्कॉर्ड अपना यहाँ पे लॉग इन भी कर सकते हो। और यहाँ पे गेम बूस्टर की सेटिंग्स भी मिलती हैं, जिसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स मिल जाएंगी कि आपको स्क्रीनशॉट का रेजोल्यूशन क्या रखना है और शॉर्टकट्स वगैरह होगी, शॉर्टकट बार होगी और क्या क्या चीजें ब्लॉक करनी है गेम खेलते टाइम पे कि आपको दुखी ना करे, वो सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाते हैं। तो फ्लैगशिप के साथ साथ gaming एक्सपीरियंस भी डाला गया है और gaming एक्सपीरियंस की बात चली रही है। यहाँ पे हमने सबसे पहले कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल खेला था। वेरी हाई पे हमारे को मैक्स फ्रेम रेट का ऑप्शन मिला था, यानी कि 60 एफपीएस वाला। और अगर हम ultra फ्रेम रेट करते हैं तो लो सेटिंग्स पे खेलना पड़ेगा, वो मल्टीप्लेयर वाले मोड के लिए, और इसमें 120 एफपीएस हमारे को मिलते हैं। और भाई हमने खेल के देखा इसमें बैटल रॉयल, बढ़िया स्मूथ 60 एफपीएस वाला गेम प्ले मिल रहा था, कोई ऐसा मतलब फ्रेम ड्रॉप वगैरह नहीं मिले। भाई एक लाख तीस हजार रुपये आप स्पेंड कर रहे हो तो ऑब्वियसली बढ़िया performance तो मिलेगी। उसके बाद पबजी न्यू स्टेट भी हमने यहाँ पे ट्राई किया था और यहाँ पे मैक्स फ्रेम रेट मिलता है हमारे को ultra सेटिंग्स पे, यानी कि 60 एफपीएस वाला, और 90 एफपीएस का ऑप्शन भी मिलता है, लेकिन वो लाइट पे चला जाता है। ग्राफिक्स जो क्वालिटी है ना वो लाइट पे हो जाती है। और यहाँ पे भाई पबजी न्यू स्टेट में भी बढ़िया एक्सपीरियंस मिल रहा था, कोई ऐसा फ्रेम ड्रॉप वगैरह नहीं मिले मेरे को, मैंने काफी देर गेम खेल के देखी। और डिवाइस जो हमारा थोड़ा बहुत वार्म हो जाता है, बट इतना नहीं कि हाँ बहुत ही ज्यादा गर्म हो रहा हो। ओवरऑल gaming का एक्सपीरियंस बढ़िया मिलेगा और आप कोई भी गेम चलाओगे इस डिवाइस पर आपको performance बढ़िया ही मिलेगी। कनेक्टिविटी के मामले में latest WiFi six and Bluetooth version 5.3 का सपोर्ट यहाँ पे मिल जाता है और ऑब्वियसली 5G फोन है, 16 5G बैंड ये सपोर्ट करता है और ये सारे बैंड है जो उन्होंने अपनी वेबसाइट में मेंशन कर रखे हैं, video पॉज करके देख लेना। एंड सेंसर्स के मामले में फिंगरप्रिंट सेंसर हमारे को मिल जाता है, जो भाई अच्छा खासा फास्ट है, एकदम उंगली लगाते धड़ाधड़ चल जाता है। और फेस अनलॉक वगैरह भी यहाँ पे हमारे को मिल जाएगा। और एक्स्ट्रा जो जो सेंसर्स फोन में आपको मिलेंगे उसका स्क्रीनशॉट मैं स्क्रीन पे लगा दूंगा, video पॉज करके देख लेना। ऑपरेटिंग सिस्टम और यूजर इंटरफेस, जिसके मामले में SAMSUNG को मुझे नहीं लगता आज की डेट में कोई बीट कर सकता है। Android 13 out of the box मिलेगा, जो कि ऑब्वियसली बात है SAMSUNG है तो लेटेस्ट एंड्रॉइड आपको मिलेगा। वन यूआई 5.1 हमारे को उसके अंदर मिलता है और वन यूआई भाई मेरा पर्सनल फेवरेट है एंड्रॉइड में, या तो बिल्कुल एकदम स्टॉक एंड्रॉइड की बात कर लो या सीधा भाई फिर वन यूआई की बात कर लो। एक टाइम पे ऑक्सीजन ओएस बड़ा फेवरेट हुआ करता था, अब उसकी मौत हो चुकी है। एंड भाई फ्लैगशिप फोन है, कोई ब्लोटवेयर का चक्कर नहीं है, एकदम बिल्कुल साफ सुथरा फोन आपको यहाँ पे मिलेगा। और अपडेट की बात, चार साल के मेजर अपडेट्स मिलेंगे, यानी कि एंड्रॉइड 17 तक आप फोन चला सकते हो। जब आपने एक लाख तीस हजार रुपए खर्चे हैं तो आप चाहोगे ना फोन को ज्यादा लंबे टाइम तक यूज करो, तो अपडेट्स में कोई दिक्कत नहीं है। एंड पांच साल के सिक्योरिटी अपडेट्स है और नॉक्स सिक्योरिटी के साथ आता है। सिक्योरिटी के मामले में बहुत सही है नॉक्स सिक्योरिटी। और यूजर इंटरफेस भाई बिल्कुल स्मूथ है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज है तो भाई हर जगह वन ट्वेंटी हर्ट्ज चलता है, ऐसा नहीं है किसी ऐप में सिक्सटी हर्ट्ज पे शिफ्ट हो गया हो। यूजुअली जो बजट वाले फोन होते हैं जिनके अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज होता है ना, वो कभी किसी ऐप में सिक्सटी पे शिफ्ट हो जाते हैं, किसी में वन ट्वेंटी, इतना ज्यादा ऑप्टिमाइजेशन नहीं होती। इसके अंदर ऐसा नहीं है, एकदम बढ़िया एक्सपीरियंस देता है। और एक चीज मेजर मैंने नोटिस करी लास्ट जनरेशन से, लास्ट जनरेशन में प्ले स्टोर से हम कोई ऐप इंस्टॉल करते थे ना तो डाउनलोड तो फटाफट जाती थी, इंस्टॉलेशन में टाइम लगता था। इस बार वो चीज गायब हो चुकी है, जैसे ही डाउनलोड होती है ना इंस्टॉल थोड़ा सा घूमता है और एकदम ओपन का ऑप्शन आ जाता है। तो ये इंप्रूव्ड लगी मेरे को। और वन यूआई के कुछ हाईलाइटिंग फीचर्स जो मेरे पर्सनल फेवरेट है, जैसे SAMSUNG डेक्स हो गया, आप वायर्ड या वायरलेसली अपने पीसी के साथ अपना फोन कनेक्ट कर सकते हो, पूरा डेस्कटॉप वाला एक्सपीरियंस मिलता है। और कुछ ऐसे फीचर्स पता नहीं है अभी आए हैं या पहले भी थे, बट मैंने नोटिस करे तो मैं बताना चाहूंगा। एक इसके अंदर सेटिंग्स में जाके जो लैब्स वाला ऑप्शन है ना, उसके अंदर हमारे को दो तीन ऑप्शन ऑन करने हैं, जैसे स्वाइप फॉर पॉपअप, कोई भी आपकी ऐप खुली हुई है, कोने से आप उंगली स्वाइप करो तो आपकी ऐप एज सच मिनिमाइज हो जाती है, और साथ ही आप दूसरी ऐप खोल लो उसके बाद उसको मिनिमाइज कर लो और ऐसे मल्टीपल ऐप्स आप अपनी स्क्रीन पर चला सकते हो। मल्टीटास्किंग वाला एक्सपीरियंस बढ़िया हो जाता है। और यहाँ पे स्वाइप और स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है। यहाँ पे दो उंगली से जैसे आप स्वाइप करोगे कोई भी ऐप के साथ तो वो ऐप हमारी ऑटोमेटिकली स्प्लिट स्क्रीन में शिफ्ट हो जाती है, ऊपर चली जाएगी और नीचे आप दूसरी ऐप यूज करना शुरू कर दो। तो मल्टीटास्किंग इंस्टेंट स्वाइप पे। और यहाँ पे मोड्स एंड रूटीन्स इन्होंने ऐड कर दिए हैं, जो आप अपने हिसाब से जैसा आपका रूटीन चल रहा हो, क्या आप किस टाइम पे करते हो, वो सारे मोड्स आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हो अपनी लाइफ के अकॉर्डिंग। और इसके अंदर SAMSUNG की जो ऑफिशियल गैलरी है उसके अंदर जाके किसी भी फोटो को होल्ड करोगे उसमें से एज अ पीएनजी आपकी फोटो निकाल देगा, जिसको आप कहीं भी यूज कर सकते हो। और सबको पता है ऑप्शन कहां से आया है। <laughs> मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस, यहाँ पे हमारे को स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, यानी कि नीचे और ऊपर दोनों तरफ स्पीकर है और इंप्रूव्ड है, लास्ट टाइम से अच्छा स्पीकर एक्सपीरियंस है। और वाइड वाइन एल वन को सपोर्ट करता है ऑब्वियसली। यूट्यूब पे फोर के सिक्सटी एच डी आर ये सपोर्ट करता है एंड प्राइम video हमने चलाया मैक्सिमम टेन एट्टी पी ये दिखा रहा था। इवन नेटफ्लिक्स के अंदर भी एच डी आर टेन का सपोर्ट मिलेगा। तो मल्टीमीडिया के मामले में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। एक तो तगड़ी डिस्प्ले, बढ़िया साउंड सिस्टम और मजा तो आई। <laughs> और यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिलता है, तो कोई भी डॉल्बी एटमॉस वाली आप डिवाइस इससे यूज करोगे, फिर चाहे वो ईयरबड्स हो या कोई स्पीकर आप यूज कर रहे हो, तो डॉल्बी के हिसाब से बढ़िया आउटपुट देगा। और भाई s22 ultra से जो इन्होंने नोट सीरीज बंद करके एस में ही कर दिया, और भाई एस पेन मेरे को लास्ट टाइम तो बढ़िया था ही, इस बार थोड़ा ज्यादा स्मूथ मेरे को फील हो रहा है। इसकी लेटेंसी भी काफी हद तक कम कर दी गई है। ऐसा कोई नंबर मेंशन नहीं किया, बट हाँ यूज करके तो भाई बिल्कुल रियल टाइम लगता है। और एस पेन से वही सिग्नेचर करने हो, ऑन स्क्रीन स्क्रीनशॉट लेके कुछ भी लिखना हो, वही सारे फीचर्स जो मैंने लास्ट टाइम बताए थे और आपने बहुत सारी वीडियोस में देख भी लिए होंगे। मैं तो वैसे ही बड़ा लेट हूं उसको लेके। <laughs> एंड एस पेन की एक और अच्छी चीज जो जेस्चर ये सपोर्ट करता है, दूर से एकदम मैजिक वॉन्ड की तरह चलाओ, गाना चेंज करो, ग्रुप सेल्फी लो, जो मर्जी करो, ये बढ़िया लगता है एकदम Harry Potter vibes. <laughs> Battery last generation से बैटरी इन्होंने इंप्रूव करी है। 5000 mAh की बैटरी है जो लास्ट टाइम थी, बट बैटरी बैकअप अच्छा हो गया। मेरा इसके अंदर 7 से 8 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम था, उसके बावजूद भी पूरा एक दिन, लाइक सुबह 10 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक, तब भी इसके अंदर 5 से 10% बैटरी बच जाती है। बैटरी बैकअप अच्छा है। और जो लास्ट टाइम प्रॉब्लम नहीं थी वो 5% बैटरी के बाद तो टक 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 एकदम फोन बंद s22 ultra में, वो इसके अंदर नहीं है। 5% के बाद भी अच्छा खासा बैकअप देता है। आप आराम से चार्जर वार्जर ढूंढ सकते हो, चार्जिंग पर लगा सकते हो। और हाँ, जो बैटरी बैकअप मेरा टेस्ट हुआ ना वो एफ एच डी प्लस पे हुआ। आउट ऑफ द बॉक्स अपने आप ही एफ एच डी प्लस रेजोल्यूशन में मिलेगा। आप अगर इसको फोर्टीन फोर्टी पी पे देखोगे ना तो ऑब्वियसली बैटरी बैकअप थोड़ा सा कम हो जाएगा, जो मेरा एक्सपीरियंस मिला। और ये 45 वॉट मैक्सिमम चार्जिंग सपोर्ट करता है, एक घंटे के अंदर अंदर फुल चार्ज हो जाता है। और हाँ भाई, फ्लैगशिप फोन है तो 15 वॉट की वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। अब आती है सबसे मेन बातचीत, camera. भाई दुनिया भर के camera ही camera है इसके अंदर। पीछे हमारे को चार सेंसर मिल जाते हैं, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर और एक 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो camera जो 10x ऑप्टिकल जूम तक सपोर्ट करता है, और 10 मेगापिक्सल का एक और टेलीफोटो camera जो हमारा 3x ऑप्टिकल जूम को सपोर्ट करता है। और फ्रंट camera 12 मेगापिक्सल का कर दिया इन्होंने, लेकिन लास्ट ईयर से इंप्रूव्ड है फ्रंट camera. सबसे पहले camera के कुछ फीचर्स बताता हूं। इसके अंदर हम फ्रंट camera से भी फोर के सिक्सटी हर्ट्ज की एच डी आर टेन प्लस वाली video रिकॉर्ड कर सकते हैं। और जो ओ I S है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन, वो डेढ़ डिग्री से लेके 3 डिग्री कर दिया गया है, like just double. Last year हमारे को क्या था ना, ओ I S के टाइम पे काफी ब्लरीनेस दिख रही थी, इस बार वो प्रॉब्लम भी नहीं है, बिल्कुल बढ़िया और काफी स्टेबल video से रिकॉर्ड करता है। और भाई बैक camera से आप एट के थर्टी तक video रिकॉर्ड कर सकते हो और एज सच कोई क्रॉप नहीं है और यूजेबल video है। हमने रिकॉर्ड करी थी, आप सैंपल देख सकते हो, एट के थर्टी में हमने रिकॉर्ड करा और अच्छी खासी क्वालिटी भाई दे देता है ये। और जूम एंड माइक भी हमारे को यहाँ पे मिलता है, जिस चीज की तरफ हम ज्यादा जूम करते हैं उसकी आवाज अच्छे से रिकॉर्ड कर लेता है, उसका भी एक सैंपल रिकॉर्ड करा।
तुम्हारे लिए फाइनली
और इस बार MSI ने सबसे पहले थर्टीन जनरेशन के लैपटॉप लॉन्च किए हैं एंड बाकी ब्रांड्स भी लाइन अप पे हैं और जैसे जैसे इंडिया में लॉन्च होंगे तुम्हारा भाई सारे डिवाइसेस लाएगा। और मैं कमेंट में लिखना बंद कर दो लैपटॉप वाले ये लैपटॉप छोड़ दिए, ये कर रहे हो। और स्लो मोशन के बारे में लोग काफी कम बात करते हैं। इसके अंदर 960 FPS and 240 FPS का फुल एचडी का स्लो मोशन मिल जाता है, जो अच्छी खासी ब्राइट लाइट में यूज करने के लिए ठीक है। लो लाइट में तो बताइए फिर वो इतने एफपीएस में लाइटिंग बहुत चाहिए होती है। और एक इसके अंदर डायरेक्टर्स व्यू मिल जाता है, जिसके अंदर आपका फ्रंट camera और बैक के सारे कैमरास एक साथ चलते हैं। तो video शूट करते हुए ऑन द गो उनको चेंज करना हो अपनी रिकॉर्डिंग के टाइम में, मतलब कुछ अगर व्लॉगिंग टाइप का कंटेंट अगर आप बनाते हो तो वहां पे काम आ सकता है। और भाई एस्ट्रो हाइपरलैप्स इन्होंने दे रखा है। सितारों की अगर आपको बढ़िया video वगैरह निकालनी हो तो कुछ देर के लिए आपको फोन एक स्टेबल ट्राईपॉड में छोड़ना होगा और कुछ ऐसे रिजल्ट मिल जाते हैं जो मतलब ये आप रोज रोज नहीं करोगे, बट हाँ अगर आपने एक नई चीज ली है तो एक आधी बार ट्राई करना तो बनता है। और यहाँ पे एक्सपर्ट रॉ मोड मिल जाता है, जिसके अंदर आप बिल्कुल कस्टमाइज्ड फोटो आप क्लिक कर सकते हो, यानी आपको ISO, shutter speed, focus, white balance सारी चीजें कस्टमाइज एडिट कर सकते हो। और यहाँ पे हाई एफिशिएंसी रॉ वाला ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें हमारी इमेज भाई सौ सौ एमबी से ऊपर की एक सिंगल इमेज बनती है। तो बिल्कुल एक रॉ इमेज मिलती है जिसके अंदर आप दुनिया भर के एडजस्टमेंट कर सकते हो, फिर चाहे वो कलर ग्रेडिंग को लेके हो या जैसे भी। तो फोटोग्राफी के मामले में तो एकदम जबरदस्त। और एक्सपर्ट रॉ में ना मेरे को एक ड्रॉबैक लगा, इसमें फोर रेशियो थ्री वाली फोटो ही खींचती है, सिक्सटीन रेशियो नाइन वाला ऑप्शन नहीं है। तो मैं चाहूंगा कि इसमें अपडेट आए तो सिक्सटीन रेशियो नाइन पे हम खींच पाए, क्योंकि हम अपने थंबनेल वगैरह लेते हैं ना तो उसमें फोर रेशियो थ्री में फिर हमारे को मास्किंग करनी पड़ती है। तो as a creator point of view से है, बाकी तुम्हारा इसके बारे में क्या मानना है लिख के बताना। और ये कुछ फोटो के सैंपल्स हैं जो हमने इसके फोन से लिए थे। रियर camera मॉड्यूल से 200 मेगापिक्सल वाला मोड हमारे को मिलता है, उसके अंदर भाई अच्छी खासी डिटेलिंग मिल जाती है और फोटोज वोटोज ये बढ़िया निकाल देता है। थोड़ी मतलब कंट्रास्ट ही है, थोड़ी पंची और कलरफुल टाइप की फोटो आती है जो थोड़ी सोशल मीडिया सेंट्रिक है। मतलब जैसे बंदा थोड़ी बहुत एडिट करता है ना, एकदम ऐसी फ्लैट फोटो भी नहीं देता, आप आराम से उसको अपलोड अपलोड कर सकते हो। और बाकी सारे सैंपल आप देख सकते हो, मैक्रो भी लिए हमने, लो लाइट में भी लिए हैं, आउटडोर में भी लिए हैं, इंडोर में भी लिए हैं, लैंडस्केप में कुछ इमेजेस लिए हैं, कुछ हमने पोर्ट्रेट लिए हैं। और भाई पोर्ट्रेट मोड में जो इसका एज डिटेक्शन है ना, वो भाई बिल्कुल डीएसएलआर को टक्कर देने वाला है, बिल्कुल एकदम परफेक्ट एज डिटेक्शन है इसका, फिर चाहे वो बैक camera से हो चाहे वो फ्रंट camera से हो। और पोर्ट्रेट की जो एज डिटेक्शन है वो सिर्फ फोटोज में नहीं, इसके वीडियोस में भी काफी बढ़िया तरीके से काम कर जाती है। और यहाँ पे पोर्ट्रेट video में ultra एचडी यानी कि फोर के थर्टी एफपीएस का सपोर्ट मिलता है और कोई ज्यादा फ्रेम रेट या ज्यादा रेजोल्यूशन नहीं है। फोर के के नीचे आपको फुल एचडी मिल जाएगा, बट लेकिन वो भी थर्टी एफपीएस ही है। और लो लाइट में फोटोज लिए हमने इसके night मोड से, जिसको उन्होंने नाइटोग्राफी का नाम दिया है। और थोड़ी सी भी अगर लाइट मिल जाए ना, इतनी तगड़ी प्रोसेसिंग कर देता है कि पता ही नहीं लगता कि भाई इतनी लो लाइट में फोटो ले रखी है। और भाई SAMSUNG का s23 ultra लिया और मून का शॉट नहीं लिया तो क्या फायदा। ये आप देख सकते हो कुछ वन एक्स में ऐसा दिखाई देता है और यहाँ पे भाई हंड्रेड एक्स पे यही मून ऐसा दिखाई देता है। और उसके बाद ना मैं कुछ और शॉट लेके देख रहा था, यहाँ पे कुछ बिल्डिंग है, कुछ दिखाई दे रहा है, अब थोड़ा सा कुछ दिखाई देगा। अब ये कबूतर थोड़ा साफ हुआ, अब थोड़ा और साफ हुआ, और ये भाई एक्चुअल हंड्रेड एक्स है इसका। और ये कुछ सामने बिल्डिंग है, बिल्डिंग के ऊपर स्टेयरकेस दिखाई दे रहा था बहुत थोड़ा सा। और ये थ्री एक्स पे, देन ये टेन एक्स पे और ये हंड्रेड एक्स पे। <laughs> ये इसके फ्रंट camera का टेस्ट है, माइक भी इसी का यूज हो रहा है, कुछ ऐसी क्वालिटी आपको मिलेगी, स्टेबिलिटी आप देख सकते हो फ्रंट camera की। और फोर के सिक्सटी पे हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं। और ये फ्रंट camera का पोर्ट्रेट मोड है, आप एज डिटेक्शन वगैरह देख सकते हो कितनी बढ़िया कर रखी है। और ये फोर के थर्टी एफ पी एस आपको पता लग गया होगा थर्टी एफ पी एस की रिकॉर्डिंग एंड कुछ ऐसी पोर्ट्रेट video ये रिकॉर्ड करता है। और ये इसके बैक camera का सैंपल है, कुछ ऐसी क्वालिटी है देगा बैक camera से। फोर के सिक्सटी पे हम रिकॉर्ड कर रहे हैं और स्टेबिलिटी आप देख सकते हो, हमारा कैमरामैन साथ साथ मूव हो रहा है और बिल्कुल स्टेबल इमेज आ रही है। एंड ठीक है बस। और ये जितने भी camera सैंपल्स आपने देखे डिस्क्रिप्शन में जी ड्राइव का लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो। खुद से आराम से जूम वूम मार के देखना और दूसरे किसी फ्लैगशिप फोन से अगर कंपेयर करना हो तो कर लेना। तो भाई ये था इसका पूरा review S twenty three ultra का, जो पिछले दस दिन का एक्सपीरियंस मेरे को लगा। और last S twenty two ultra से भाई इंप्रूव्ड तो है, काफी चीजों में इंप्रूव्ड है। बट एक चीज मैं आपको कहूंगा, अगर आपके पास ऑलरेडी S twenty two ultra है ना तो अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है। इतना ज्यादा आपको फील नहीं होगा कि हाँ मैंने ले लिया या बहुत मतलब एक नेक्स्ट लेवल नया फोन ले लिया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आप कोई ओल्ड जनरेशन फोन पे चल रहे हो, चाहे वो SAMSUNG का हो या कोई भी ब्रांड का हो, और आपको फ्लैगशिप एंड्रॉइड लेना है तो आप इसके लिए डेफिनेटली जा सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। और अगर एप्पल एक्सपीरियंस चाहिए तो 14 प्रो मैक्स आपके लिए इस टाइम पर जो फ्लैगशिप है। एंड यहाँ पे इसके अलावा और तो कंक्लूजन में कुछ कहने लायक है नहीं। आपको कैसा लगा फोन मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में, और कैसा लगा review वो भी बता देना। कुछ मिस हो गया हमारे से तो माफ कर देना, और जो मिस हुआ वो लिख के बता देना हमारे को। एंड पसंद आई हो video तो लाइक मार देना, और हमारी video में दिखाया हुआ कोई भी प्रोडक्ट आपको बाय करना हो तो ऑन स्क्रीन व्यू प्रोडक्ट्स पर टैप करके वहां पे चेकआउट कर सकते हो, और पहली बार आया तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट video, तब तक के लिए बाय।